नमस्तुभ्यम वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सबका Sapiens Quest में। आज हम लोग का चैप्टर फिफ्थ रहेगा हिंदी का, जो CBSE बोर्ड की हमारी NCERT चल रही है उस सीरीज का फिफ्थ चैप्टर होगा, जो कि गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा जी रचित है। और देखिए जो हमारे चैप्टर्स चल रहे हैं ना, इसमें कहीं ना कहीं जो मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है, जो वास्तविक जो दुनिया है, जो ये काल्पनिक दुनिया है, इससे कहीं ना कहीं हटकर बातें चल रही हैं। और जो जीवन की सच्चाई है, जीवन के जो नैतिक मूल्य हैं, जो कहीं ना कहीं जो एथिकल प्रिंसिपल्स हैं, जो मनुष्य के जो अधिकार हैं, जो मनुष्य के जो हक हैं, जो वास्तव में कहीं ना कहीं उसकी भावनाओं को आध्यात्म से जोड़ने का हमारे कवियों द्वारा प्रयास किया जा रहा है। तो उसी कड़ी में हमारा जो पांचवा चैप्टर रहेगा आज का, गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा। तो थोड़ा सा इनके विषय में जानेंगे, इनकी रचनाएं जानेंगे, फिर अपने कविता पर आएंगे। तो जन इन, इनका तेरह नवंबर सन उन्नीस सौ सत्रह श्योपुर ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ। ग्वालियर मध्य प्रदेश में है, आप सबको पता ही है। तो वहाँ पर इनका मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ। इनके जो कुछ रचनाएं हैं, चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल कविता संग्रह है, काठ का सपना, विपात्र, सतह से उठता आदमी, ये सतह कथा साहित्य है ये, कामायनी एक पुनर्विचार, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, अब आखिर रचना क्यों नाम से समीक्षा की समस्याएं, एक साहित्य की डायरी आलोचना, ये मतलब आलोचना की गई, भारत इतिहास और संस्कृति। तो इनका निधन हुआ ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ चौंसठ नई दिल्ली में। तो कुछ इसमें विशेष नहीं था। और थोड़ी सी लाइनें हैं, इसको हम पढ़ेंगे कि हमारी हार का बदला चुकाने आएगा संकल्प धर्मा चेतना का रक्त प्लावित स्वर, हमारे ही हृदय का गुप्त स्वर्णाक्षर प्रकट होकर विकट हो जाएगा। बहुत ही अच्छी बात कही गई है कि जो हमारी हार है ना, इसका बदला चुकाने कौन आएगा? ये आएगा संकल्प धर्मा चेतना, जो हमारी चेतना है, जो इसका संकल्प धर्मित स्वर है, जो रक्त प्लावित है, यानी कि जो रक्त से रंजित है, उसका स्वर जो होगा, हमारी जो चेतना का स्वर है, एक तरह से कह सकते हैं हमारे अंदर आत्मा की जो आवाज़ है वो आएगी ज़रूर, और कहीं ना कहीं हमारी जो हार का बदला है उसको कहीं ना कहीं वो चुकाएगी। और हमारे ही हृदय का गुप्त स्वर्णाक्षर, हमारे हृदय का गुप्त स्वर्णाक्षर से तात्पर्य यहाँ पर है कि जो हमारे हृदय में जो हमारी अच्छा अच्छी भावनाएं जो छुपी हुई हैं, जो हमारे स्वर्ण अक्षर, स्वर्ण अक्षर का मतलब है जो हमारी भावनाएं हैं, जो अच्छी तरीके से कहीं ना कहीं सुसमृद्ध तरीके से हमारे भाव हैं, विचार है, उनकी बात हो रही है कि प्रकट होकर विकट हो जाएगा। जब वो प्रकट होगा हमारे हृदय की भावनाएं, जब हमारे हृदय की सच्चाइयाँ प्रकट होंगी, तो वह बहुत ही विशाल और बहुत ही विभत्तम रूप में प्रकट होगी और सभी लोग आश्चर्यचकित रह जाएंगे। हार का बदला चुकाने वाले संकल्प धर्मा कवि मुक्तिबोध का पूरा जीवन संघर्ष में बीता। उन्होंने बीस वर्ष की छोटी उम्र में बड़न नगर मिडिल स्कूल में मास्टरी की। तत्पश्चात शुजालपुर, उज्जैन, कोलकाता, इंदौर, मुंबई, बंगलौर, बनारस, जबलपुर, रजनादगांव आदि स्थानों पर मास्टरी से पत्रकारिता तक का काम किया। कुछ समय तक पाठ्य पुस्तकें भी लिखी। तो इनकी विषय में बात हो रही है कि थोड़ा सा मिडिल स्कूल में मास्टरी भी इन्होंने की, उसके बाद फिर उन्हें कुछ पत्रकारिता के काम भी किए और पुस्तक भी लिखे। छायावाद और स्वच्छंदवादी कविता के बाद जब नई कविता आई तो मुक्तिभेद, मुक्तिबोध उसके अगुआ कवियों में से एक थे। मराठी संरचना से प्रभावित लंबे वाक्यों ने उनकी कविता को आम पाठक के लिए कठिन बनाया, लेकिन उनमें भावनात्मक और विचारात्मक ऊर्जा अटूट थी। जैसे कोई नैसर्गिक अंतःस्रोत हो जो कभी चुकता ही नहीं बल्कि लगातार अधिकाधिक वेग और तीव्रता के साथ उमड़ता चला आता है। यह ऊर्जा अनेकानेक कल्पना चित्रों और फैंटेसियों का आकार ग्रहण कर लेती है। मुक्तिबोध की रचनाएँ रचनात्मक ऊर्जा का एक बहुत बड़ा अंश आलोचनात्मक लेखन और साहित्य संबंधी चिंतन में सक्रिय रहा। तो इनके विषय की बात हो रही है कि इनके जो विषय रहे हैं साहित्य में वो किस तरह से, किस सौंदर्य बोध में इन्होंने अपने कल्पना की जो भावनाएँ हैं, जो इन्होंने साहित्य गढ़ा है, उसकी विशेषताएँ क्या रही हैं, तो उनके विषय में थोड़ी सी बात चल रही है। वे एक समर्थ पत्रकार भी थे। इसके अलावा राजनीतिक विषयों, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य तथा देश की आर्थिक समस्याओं पर लगातार लिखा है। अब भाई जो व्यक्ति पत्रकार होता तो होगा तो सामान्य सी बात है, इसमें कोई आश्चर्य तो है नहीं कि वो सामान्य मुद्दों पर लिखेगा। तो सामान्य मुद्दे इसी तरह होते हैं, राजनीतिक विषय, अंतर्राष्ट्रीय विषय या फिर जो आर्थिक समस्याएँ जो देश के समकक्ष खड़ी होती हैं। कवि शमशेर बहादुर सिंह के शब्दों में उनकी कविता अद्भुत संकेतों भरी जिज्ञासाओं से अस्थिर, कभी दूर से शोर मचाती, कभी कानों में चुपचाप राज की बातें कहती चलती है। हमारी बातें सबको सुनाती है, हम अपने को एकदम चकित होकर देखते हैं और पहले से अधिक पहचानने लगते हैं। तो यहाँ पर इनके विषय में कुछ बात हुई। अब थोड़ा सा जो हमारी कविता है सहर्ष स्वीकारा है और जो संकलित किसमें है, भूरी भूरी खाक धूल के जो सौंदर्य बोध की जो कविता है उसमें ये संकलित है। तो इसके विषय में हमारा जो चैप्टर है वो आ गया है। मुक्तिबोध की कविताएँ सामान्यतः बहुत लंबी होती हैं। उन्होंने जो कुछ अपेक्षाकृत छोटे आकार की कविताएँ लिखी हैं उनमें से एक है सहर्ष स्वीकारा है, जो भूरी भूरी खाक धूल में संकलित है। देखिए इनकी जो कविताएँ हैं कहा जा रहा है कि बहुत लंबी होती है, पर इनकी जो सबसे छोटी कविता है, मतलब कि जो छोटी कविताओं के जो संकलन है उनमें से एक छोटी सी कविता लिखी है सहर्ष स्वीकारा है। सहर्ष का अर्थ क्या होता है? साधन अर्थ हर्ष, और हर्ष का अर्थ होता है खुशी, यानी कि जो खुशी सहित स्वीकार कर लिया जाए वही क्या है, सहर्ष है। तो सहर्ष स्वीकारा है। अब इन्होंने क्या स्वीकारा है इसके विषय में इनकी ज़िंदगी जैसे बताई गई कि बहुत ही कठिन रही, बहुत ही इनको कठिन कार्य, कठिन परिश्रम करना पड़ा अपने जीवन निर्वाह के लिए। तो उसी के विषय में बात होगी कि इनके जीवन की कहीं ना कहीं यहाँ पर एक झलक देखने को मिलेगी। एक होता है स्वीकारना, दूसरा होता है सहर्ष स्वीकारना। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात कही गई है कि जब आप किसी चीज़ को अपना लेते हैं तो स्वीकारना हो गया, पर किसी चीज़ को आप खुशी खुशी अपनाते हैं, सहर्ष के साथ स्वीकारते हैं, खुशी खुशी उसको धारण कर लेते हैं, तो क्या हो जाता है, वो बहुत ही अलग तरीके के, अलग लेवल पे हो जाती है, यानी खुशी खुशी स्वीकार करना। तो वही चीज़ यहाँ पर कही जा रही है। यह कविता जीवन के सुख दुख, संघर्ष, अवसाद, सुख और दुख, यानी कि जो आप आदमी की जो उदासी होती है और जो उसका प्रसन्नता होती है, संघर्ष अवसाद, जो संघर्ष होते हैं और जो अवसाद के समय होते हैं, जो टेंशन का समय होता है, उठा पटक सम्यक भाव से अंगीकार करने की प्रेरणा देती है। जैसे एक लाइन नहीं है कि बहुत ही अच्छी लाइन है कि सुख दुख समाप्रोक्ता, यानी कि सुख दुख क्या है, ये सभी के लिए। आप जो जीवन में बात करते हैं कि कोई व्यक्ति बहुत सुखी है, बहुत दुखी है, तो अब उन विषयों के विषय में बात ना करके आप इस बात को क्यों नहीं देखते कि आप एक न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखिए कि उसमें ज़्यादातर चीज़ें क्या हों, कि ज़्यादातर चीज़ें उसमें कोई भी एक पक्षपात करने वाली ना हो कि आप सुख में बहुत खुशी हुए, दुख में बहुत दुखी हुए। आप एक संतुलन बनाकर चलिए। ये बात हो रही है यहाँ पर कि सुख दुख संघर्ष अवसाद उठा पटक सम्यक भाव से अंगीकार कर लीजिए, इसको अपना लीजिए। तो वही प्रेरणा हमारी कविता क्या देती है, ये यही हमारी प्रेरणा हमको यहाँ से मिलती है। कवि को जो जहाँ से यह प्रेरणा मिली, प्रेरणा के उत उच्च का तक भी हमको ले जाती है। उस विशिष्ट व्यक्ति या सत्ता के इसी सहजता के चलते उसको स्वीकार किया था। कुछ इसी इसी कुछ इसी तरह स्वीकार और आत्मसात किया था कि आज तक वह सामने नहीं भी है तो भी आसपास होने का एहसास है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कही जा रही है कि बहुत ही एक बारीक बात कही जा रही है यहाँ पर। बारीकी इस चीज़ की है कि देखिए जो चीज़ आपके समकक्ष नहीं है परंतु आपने जब उसको स्वीकार कर लिया है, भौतिक रूप से भले ही वह विद्यमान ना हो, परंतु आपके अंदर कहीं ना कहीं आपके मनोभावों में, आपके हृदय में, आपके जो मस्तिष्क में उसने कहीं ना कहीं एक जगह छोटी सी बना ली है और वो हमेशा के लिए वहीं पर बस गई है, क्योंकि आपने उसको खुशी सहित स्वीकारा। इसीलिए कहा जाता है कि आप किसी को कुछ दे सके ना दे सके, परंतु उसकी खुशियाँ मत छीनिए, उसको खुशी अवश्य दीजिए। आप उसको भले उसकी आर्थिक मदद नहीं कर सकते, पर एक चीज़ ऐसी है जो हंसना जिसको कहते हैं, क्या कहा जाता है कि आदमी और इंसान, एक इंसान और आदमी में केवल यही अर्थ होता है। एक कहते हैं कि आदमी और जो जानवर में एक सिर्फ यही अर्थ अंतर होता है कि इंसान हंस सकता है और जानवर हंसने की प्रक्रिया में बहुत ही उनके समकक्ष बाधाएँ खड़ी होती हैं, क्योंकि एक ऐसी भावना है ना ये जिसको देखिए प्रेम और सौंदर्य भले चाहे इंसान और मनुष्य और जानवर सभी समझ सके, पर जो हंसना, जो खुल करके अपने मनोभावों को मुखारबिंद से प्रकट करना, ये शायद सामान्यतः आपने शायद कहीं ही देखा हो कि आप जानवर को देखेंगे अपने मनोभाव को बहुत तरह से विशिष्ट तरीके से प्रकट करेंगे। कुत्ता आपके ऊपर कूदेगा, पूंछ हिलाएगा, परंतु वह बहुत लाख प्रयास कर ले पर अपने मुखारबिंदु से वो एक हँसी की झलक नहीं ला सकता। क्यों नहीं ला सकता? शायद ईश्वर ने यही सब चीज़ों को दे करके इंसान को एक अपने प्राणी जगत में उत्कृष्ट सत्ता प्रदान की है। तो वही चीज़ यहाँ पर हो रही है कि मुस्कुराता मुस्कुराता चाँद जो धरती पर रात भर, मुझ पर तुम क्यों, मुझ पर त्यों तुम्हारा ही खिलता हुआ चेहरा। जिस प्रकार से धरती पर चाँद जो है देखकर धरती को हमेशा रात भर मुस्कुराता रहता है, उसी प्रकार कहा जा रहा है कि तुम्हारा चेहरा जब वह खिलता हुआ देखता है तो एकदम वैसे ही भावनाएँ उसके अंदर भी जागृत हो जाती है, जिस प्रकार से चाँद और धरती के मध्य होती हैं। चूँकि यह एहसास अपलावनकारी है और कविता में और कविता का मैं उसकी भाव प्रवणता के निजी पक्ष से उभर कर सिर्फ विचार की तरह उसे जीना चाहता है, क्योंकि वो बृहत्तर विश्व की गुत्थियाँ सुलझाने में उसकी मदद करेगी। बहुत यहाँ पर बारीकी से बात को समझाया गया है कि अप्लावनकारी, प्लावन मतलब जब आप प्लावित हो जाए कोई चीज़, कोई विनाशकारी चीज़ें होती हैं, जैसे बाढ़ आ गई तो ये प्लावित हो गई, प्लावनकारी है, यानी कि कहा जाए उसके आगे आ लग गया जो कि प्लावनकारी नहीं है। तो ऐसा एहसास है क्या कि ऐसा एहसास ख़त्म कभी भी नहीं हो सकता। प्लावन मतलब जब विनाश होता है तो विनाश ख़त्म की तरफ ले जाता है और बाढ़ आती है तो उसमें विनाश निश्चित होता है। तो वैसे ही लेकिन यह एहसास जो है, ये जो विचार है कवि का, ये कभी भी प्लावन अप्लावनकारी नहीं है, ये प्लावनकारी नहीं अप्लावनकारी है। और जो उसमें कविता का मैं है, मैं कौन है, मैं उसकी, मैं वो कवि है, उसकी भाव प्रवणता, जो उसके भाव में प्रवणता है, जो उसके भाव की जो शक्ति है, जो अंतर्निहित शक्तियाँ उसके अंदर विद्यमान है, वह निजी पक्ष से ऊपर कर सिर्फ विचार की तरह उसे जीना चाहता है। वह निजी पक्षों में सम्मिलित नहीं रहना चाहता कि वह छोटी छोटी चीज़ों को लेकर, यहाँ पर वसुधैव कुटुंबकम की बात हो रही है कि वो बड़े आकार में, बड़े ग्रह बृहद स्तर पर वह पूरे संसार को विश्व मानना चाहता है, पूरे विश्व को अपनी परिवार मानना चाहता है, क्योंकि वह बृहत्तर विश्व की गुत्थियाँ सुलझाने में उसकी मदद करेगी। अब वही चीज़ कही जा रही है कि बाहरी विश्व की जो गुत्थियाँ हैं, जो उसकी कल्पनाएँ हैं, उन कल्पनाओं को सुलझाने में उसकी मदद करेगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वह कहीं न कहीं इन सभी छोटी छोटी तुच्छ बातों से उठकर ऊपर उठना चाहता है। वह दिवंगता माँ, पत्नी, बहन, सहचरी कोई भी हो, हो सकती है। सहज स्नेह की उसमें जब बिरे में अग्निशिखा सी उद्दीप्त हो उठी है, थोड़ी थोड़ी सी निसंगता भी एकदम से जरूरी हो गई है और वह चाहने लगा है मोह मुक्ति। यहाँ पर बहुत ही खास बात कही जा रही। खास बात यह है कि जब आप इस जगत में रहते हुए, जगत मिथ्या में कहा जाता है कि जगत क्या है, जगत एक मिथ्या है, तो मिथ्या मतलब जो झूठा चीज़ है, तो एक काल्पनिक तौर पर है, तो यहाँ पर वो मोह मुक्ति चाहता है। यानी कि जब वो जब आप अपने किसी भाई बंधु या फिर कोई भी बहन, माँ, पत्नी, कोई भी हो, जब उससे आपका एक लगाव हो जाता है, जब मोह हो जाता है, तो वहाँ पर उस चीज़ को बिछड़ने में और उस चीज़ को दूर होने में बहुत ही विरह की जो अग्नि जलती है, उसकी बात यहाँ पर हो रही है कि जो अग्नि शिखा जो विरक्त होती है, जो वहाँ पर उद्दीप्त होती है, उस, उस स्नेह की उष्मा, जो प्यार की, जो प्रेम की जो गर्माहट है, तो उसी चीज़ से वो मुक्त होना चाहता है। वो चाहता नहीं है कि उस कोई भी बाहरी बंधन में वह बरे, जो संसारिक जो त्याग है, संसारिक त्यागों से वह मुक्त होना चाहता है। और संसारिक विरक्त इन सभी चीज़ों से मतलब कह सकते हैं कि वह आध्यात्मिक तरफ से एक आध्यात्मिक रूप से ऊपर उठना चाहता है। यहाँ पर इन जो भावनाओं के आवेश में आकर जो इंसान गलत कार्य कर बैठता है, उन सबसे हटना चाहता है। कभी चाहने लगा है कि भूलने की एक प्रक्रिया एक अमावस की तरह उसके भीतर इस तरह घटित हो कि चाँद जरा सा ओट हो ले, अंधेरे से सामना हो तो चित्त की ताकत बढ़े। लगातार या भौतिक और मानसिक अवलंब अंदर एक अज्ञात भय भी कायम करता है। ममता के बादल की मंडराती कोमलता क्यों कि भीतर पिराती है, बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती है। बहुत ही यहाँ पर मार्मिक दृश्य कहा जा रहा है। मार्मिक दृश्य यहाँ पर मार्मिक अवलोकन पंक्तियाँ हैं कि जब आप ममता के बादल किसी के ऊपर जब मंडराते हैं, जब माँ का साया बेटे के ऊपर होता है, जब एक पिता की जो पितृ भावना होती है पुत्र के प्रति होती है, तो वहाँ पर बात हो रही है कि जो आत्मीयता वहाँ पर होती है, आत्मीयता बहुत ही आंतरिक लगाव से उत्पन्न होती है और वह आंतरिक लगाव जल्दी टूटता नहीं। कई बार ऐसा होता है कि कई पिताजी को या फिर कई माता जी को अपने बेटे की जो लाश होती है उसके ऊपर से गुजरना पड़ता है। बहुत ही भाव विभोर करने वाला दृश्य होता है, खासकर जब आप देखते हैं कि जो सैनिक होते हैं शहीद होकर आते हैं तो वहाँ पर जो उनकी विभोर करने वाली, मन को झकझोर देने वाली जो भावनाएँ होती हैं वह उन्हीं के लिए नहीं, सभी को कहीं न कहीं से अंदर से झकझोर देती हैं। तो वहाँ पर इतनी ज़्यादा आत्मीयता वहाँ पर बर्दाश्त होने के पर्याप्त साधन नहीं उपलब्ध करा पाती, तो इंसान क्या करे उसकी चीज़ को। दृढ़ता और तजन्य कठोरता भी बड़े मानव मूल्य हैं, इसलिए भूल जाना भी एक कला है। देखिए अब बात को किस तरह से यहाँ पर पिरोया गया है कि दृढ़ता और तजन्य कठोरता, यानी कि जब आप बहुत मजबूत हो जाते हैं अंदर से, जैसे कहते हैं पत्थर दिल हो जाना, ये भी बहुत बड़े मानव मूल्य है, पर भूल जाना भी एक कला है। आप अपनी वास्तविकता को भुला दें और अपनी जो पीछे छूट चुकी पुरानी ज़िंदगी है उसको छोड़ करके नई आगे बढ़ जाएँ। इसीलिए कहा जाता है एक दरवाज़ा बंद होता है तो दो दरवाजे आपके समक्ष खुले होते हैं। अति किसी चीज़ की अच्छी नहीं होती, मतलब कि अति का मतलब अत्यधिक। आप ज़्यादा दवाई भी पियेंगे तो अभी आपको नुकसान करेगी, तो वो किसी भी चीज़ की ज़्यादा अत्यधिक अति किसी चीज़ की हो तो बहुत ही वो बुरी हो जाती है, विनाशकारी हो जाती है। हर समय की भावार्द्रता भी कमज़ोर होती है। अतिशय प्रकाश से आंखें चौंधिया जाती हैं। भावार्द्रता का मतलब होता है कि जब आप भाव में आर्द्र हो जाएं। भाव क्या है? आपके जो मनोभाव, जो विचार उत्पन्न हो रहे हैं, आर्द्रता का मतलब होता है जब आप आर्द्रता का जो सही अर्थ होता है, सही अर्थ है जब आप कहीं ना कहीं पानी से कोई चीज़ भीग जाए, और यहाँ पर भीग किस चीज़ से रहा है? भीग रहा है भाव से। तो जब आप भाव विभोर हो उठते हैं तो कहीं ना कहीं आपको अंदर से कमज़ोर बना देती है। अति अतिशय प्रकाश, यानी कि जब प्रकाश बहुत ज़्यादा होता है तो आंखें क्या हो जाती हैं? चौंधिया जाती हैं, कुछ समकक्ष आंखों के दिखता नहीं है, चक्षु नयन आपके क्या हो जाते हैं? बंद होने लगते हैं। इसलिए किसी हद तक वर्ण्य है अंधेरा भी विस्मृति का अंधेरा। आदमी हरदम सब कुछ याद करता चले तो जीना मुश्किल हो जाएगा। तमसो मा ज्योतिर्गमय, यदि एक प्रकार का सच है तो उससे भी बड़ा सच है पाताली अंधेरे की गुफाओं में डूबना, भूलना दंड सही, फिर भी पुरस्कार मानकर ही ग्रहण करना चाहिए। कि बात हो रही है कि यदि आप पुराने अतीत को लेकर चलेंगे, अब देखिए किसी भी सामान को आप अपने हाथों में एक समय तक रखे रहिए तो ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगी। फिर आप उसी चीज़ को दिन भर रात भर कई वर्ष तक उसी हाथ को थामे रह जाएंगे, उसी बोतल को पकड़े रहेंगे जाएंगे, उसी गिलास को पकड़े रह जाएंगे, तो बोतल और गिलास का जो भार होगा उतना ही रहेगा, परंतु समय के साथ होने के साथ वो धीरे धीरे बढ़ता चले जाएगा। तो आप किसी पुरानी याद में रहेंगे तो जीना आपको बहुत मुश्किल हो जाएगा। और एक कहावत है कि तमसो मा ज्योतिर्गमय, यानी कि आप ज्योति की तरफ चलिए, जो प्रकाशवान है, जो यानी कि जो सत्ता सत्यता का प्रतीक है उसकी तरफ जाते हैं तो उससे भी बड़ा, उतना ही बड़ा जिस प्रकार से सच है पाताली अंधेरी गुफाओं, जो अंधेरी गुफाएं हैं, अंधेरी गुफाओं का मतलब जो जीवन के अंधकार हैं उनमें डूबना। कई बार इंसान डूब जाता है और वो कहीं ना कहीं सदमे में चला जाता है। भूलना दंड सही, भूलना भले ही एक दंड हो पर फिर भी पुरस्कार मानकर ही ग्रहण करना चाहिए। यदि आप किसी मान लीजिए बुरी चीज़ें भूल गए तब तो अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर आप कोई अच्छी चीज़ थी, अच्छी विस्मृति थी और उसको भी स्मृति को भूल गए, विस्मृत हो गए, तो क्या हो जाता है, आपके लिए दंड हो जाता है। परंतु फिर भी इसको पुरस्कार की तरह ग्रहण करना चाहिए कि आप भले ही पुरानी चीज़ों को भूल कर आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि प्रकृति प्रकृति का नियम है परिवर्तन और change is the law of nature. When you don't change you will become to rotten. धुएँ के बादल भी पूर्ण विस्मृत घटित नहीं रह पाते, यादों का धुंध का धुंधलका भी वहाँ भी एक है। धुएँ के बादल क्या हो जाते हैं, वो भी पूर्णतः से विस्मृत नहीं घटित हो पाते हैं। मनुष्य की संपूर्ण चेतना अंधेरा उजाला सुख दुख स्मृति विस्मृति के ताना भरनी से बुनी एक कबीर चादर है जिसकी आत्मा चारों ओर यानी संपूर्णता में लपेट लेना चाहती है। जीवन का निष्कर्ष यही कि वह किसी का नहीं, क्योंकि सब उसकी परछाई है। अभी इस दुनिया में सभी लोग खाली हाथ आए हैं और खाली हाथ ही जाएँगे। वही चीज़ यहाँ पर बताने की बात है कि जो आप वास्तविक संसार से जो आप लगाव बना लेते हैं वो लगाव किसी कार्य का नहीं रहता और अंत में आपको अकेले ही जाना पड़ता है। प्रश्न यहाँ उठता है कि वह कौन है, दिवंगता माँ या प्रिया। बात हो रही है कि जो कवि की कविता है उसमें कौन है, या तो दिवंगता माँ है या तो उसकी जो पत्नी है प्रिया है, जो उसकी प्रेमिका है वो है। बृहत्तर जीवन दर्शन जो ईश्वर निरपेक्ष होता हुआ भी उसकी उतना ही सर्वव्यापी और अप्लावनकारी है जितना कबीर के राम या वर्ड्सवर्थ की मातृमना का प्रतीक। तो यहाँ पर कंपेरिजन किया जा रहा है कि कबीर के राम और वर्ड्सवर्थ की जो मातृमना प्रतीक है, तो जो उनकी नेचुरलिस्टिक मदर है, तो उनकी बात हो रही है कि वो कितने सर्वव्यापी और अप्लावनकारी हैं, यानी कि जो हर जगह व्याप्त है, सर्वव्यापी का मतलब हर जगह व्याप्त होना और जिसको मिटाया ना जा सके, जो अप्लावनकारी है। वह यह गुत्थी न न भी सुलझे तो कभी अपनी मर्म स्पर्शिता और द्वंद्व विह्वलता के कारण उतनी ही संगत और विशिष्ट है। साधक और साध्य की एकात्मकता तेरा मुझको सौंपता का लगा है मोर वाला ऐसा निहंकार विनय पारंपरिक साहित्य से इतर यानी आधुनिक कविता में कम ही दिखाई देता है। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छी चीज़ें कही गई हैं कि जो मर्म स्पर्ता है, स्पर्शिता है, जो इन सभी चीज़ों का मर्म निकल के आता है, उनको स्पर्श करते हुए जो कविता की द्वंद्व विह्वलता है, जो उनके आपस में एक द्वंद्व की स्थिति जो उनके अंदर उत्पन्न हो, जो विहलित कर जाने वाली चीज़ें हैं, जो अंदर से भाव विभोर होती हैं, वो कितनी विशिष्ट और उनकी कवि के लिए कितनी मान्यता प्रेरणादायक है, वो उनकी साधक और साध्य की एकात्मता से ही निश्चित होता है। जो साधक है, साधक कौन है यहाँ पर? साधक कोई इंसान हो सकता है और साध्य एक तरह से कह सकते हैं उसको जो उद्देश्य है, जो वह क्रियाकलाप करना चाहता है। तो बहुत ही अच्छे से यहाँ पर कवि ने अपनी जो कविता का संपूर्ण कविता का निचोड़ निचोड़ था वो उस उसने उसी में कहीं न कहीं पिरो दिया है। अब तो कविता में केवल सामान्य सी लाइनें हैं जो हमको पढ़ना है, तो कविता पर आते हैं। सहर्ष स्वीकारा है, यानी कि जिसको प्रसन्नता पूर्वक अपना लिया गया हो, कविता का शीर्षक यही है। जिंदगी में जो कुछ भी है, जिंदगी में जो कुछ है, जो भी है, सहर्ष स्वीकारा है, इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है। देखिए, अब ज़िंदगी में जो भी कवि के है, चाहे दुख हो सुख हो, चाहे अच्छा हो खराब हो, तो वो कवि को स्वीकार रहे, क्योंकि कवि चाहता है कि वह कभी भी इन सभी चीज़ों के व्यंग मध्य द्वंद्व की स्थिति उत्पन्न नहीं करना चाहता। वो क्यों कह रहा है कि उसको सहर्ष स्वीकार है? क्योंकि जो कुछ भी इसका है वो कहीं न कहीं उसका भी, उसके प्रिय का भी उतना ही है और उसी उसके प्रिय को सभी वो चीज़ें प्यारी हैं। गर्वीली गरीबी यह गंभीर, ये गंभीर अनुभव सब या विचित्र वैभव सब। गर्वीली गरीबी का मतलब है एक ऐसी गरीबी जिसमें उसको गर्व हो। देखिए, बहुत ही बड़े लोग भी होते हैं तो उनको भी टेंशन होती है, मध्यवर्गीय परिवार होता है उनको भी टेंशन होती है, गरीब को भी टेंशन होती है। पर यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि इसकी, इसको अपनी गरीबी में गर्व है, क्योंकि गरीबी में इसके पास ऐसी चीज़ें हैं जो शायद ही किसी के पास चीज़ें हों। इसके पास शांति है, सुख है, वैभव है, भले ही धन दौलत की इसके पास अपार कमी हो, पर यहाँ पर जो कहना चाहता है कि जो वैश्विक शांति का प्रतीक कभी अपने मन के भाव को दिखाना चाहता है कि इसके हृदय में कोई भी तरह की कोई भी द्वंद्व की स्थिति नहीं है, कोई भी द्वेष नहीं है, कोई छल कपट नहीं है। वह अपने गर्वीली गरीबी को बहुत ही खुल कर जीता है। ये गंभीर अनुभव सब या विचार वैभव सब, दृढ़ता या भीतर की सरिता या अभिनव सब मौलिक है, मौलिक है, मौलिक है। देखिए, मौलिक का मतलब जो सर्वदा विद्यमान है। तो बताता है कि दृढ़ता या जो इसकी दृढ़ता है, जो इसके जो मजबूत कठोर आदर्श हैं और भीतर की सरिता, जो इसके अंदर की सरिता है, सरिता का मतलब नदी होता है और नदी क्या है, इसके भावों की जो नदी है, जो इसके भाव भंगिमा है, अभिनव है सब, सभी इसको प्यारे हैं। जो क्यों? क्योंकि वो सभी मौलिक हैं, जो हर जगह विद्यमान है। इसलिए कि पल पल में जो कुछ भी जागृत है, अपलक है, संवेदन तुम्हारा है। जो भी इस जगत में पल पल इसको कहीं न कहीं मिल रहा है, जागृत है, जो जग रहा है। जग रहा का मतलब यहाँ पर जागने से तात्पर्य नहीं, जो कि जिसमें संवेदी गामक अवस्थाएँ हैं, जो कहीं न कहीं इस कवि को अलग ही दुनिया में ले जाने का प्रयास कर रही हैं, वो अपलक हैं, जिनको एक दृष्टि से देखा जा रहा है, उनके समकक्ष इसकी आँखें बंद नहीं है, खुली हैं। संवेदन तुम्हारा है, कहीं न कहीं इसके प्रिय की वहाँ पर छाप है। जाने क्या रिश्ता है, जाने क्या नाता है, जितना भी उड़ेलता हूँ भर भर फिर आता है, दिल में क्या झरना है, मीठे पानी का सोता। बताता है कि पता नहीं कौन सा ऐसा रिश्ता है, पता नहीं कौन सा ऐसा नाता है, हमारा जो संबंध है पता नहीं कितना है कि जितना भी उड़ेलता हूँ, इसको जितना भी मैं बाहर करता हूँ, ये फिर से उतना ही भर जाता है। दिल में क्या झरना है, क्या कोई दिल में इसके भावों का झरना है जो इसके हृदय को भाव विभोर कर देता है। मीठे पानी का सोता है, क्या किसी मीठे पानी का सोता इसके अंदर है? भीतर वह ऊपर तुम, भले ही वह उसको मैं उड़ेल रहा हूँ, पर अंदर क्या है, अंदर इतने मीठे पानी का सोता जो उसकी बात कह रहा है, जो उसके भावों के जो झरने हैं, जो भाव विभोर करने वाली उसके भाव भंगिमाएँ हैं, जो आंतरिक उसकी अंदर की जो उत्पन्न होने वाली प्रतिमाएँ हैं, जो उसके अंदर भाव उत्पन्न हो रहे हैं, जो जाग, जो भाव जागृत हो रहे हैं, बताता है कि भीतर वह ऊपर तुम, भीतर तो वह है पर ऊपर कौन है, ऊपर उसकी प्रिय है। मुस्कुराता चाँद जो धरती पर रात भर, जिस प्रकार से धरती पर चाँद रात भर मुस्कुराते हुए देखता है, आप चाँद को देखेंगे तो आपको लगेगा जैसे चाँद मुस्कुरा रहा हो, तो जिस प्रकार से चाँद धरती को रात भर देखकर मुस्कुराता है, मुझ पर त्यों ही त्यों तुम्हारा ही खिलता हुआ चेहरा। उसी प्रकार से मुझ पर कौन मुस्कुरा रहा है? तुम्हारा वह चेहरा मुस्कुरा रहा है। सचमुच मुझे दंड दो को कि मैं भूलूं मैं भूलूं मैं तुम्हें भूल जाने की। यानी कि कवि अब यहाँ पर क्या कहता है कि जो अभी ऊपर हमने बातें की कि कवि कहीं न कहीं यह चाहता है कि वह भूलने को एक दंड की तरह ना मानकर पुरस्कार की तरह मानता है, क्योंकि उसको भूल जाने में उसका ही भला है, उसका ही कहीं न कहीं एक कह सकते हैं स्वार्थ निहित है। उस स्वार्थ सिद्धि के उद्देश्य के चक्कर में चाहता है कि वो अपने आप को दंड माँगता है कि मुझे दंड दो कि मैं इस चीज़ को भूल जाऊँ कि मेरा और तुम्हारा कोई संबंध है। और दंड किस चीज़ का मांग रहा है कि मैं इस चीज़ को भूल जाऊँ कि मैं तुम्हें भूल जाने की। देखिए यहाँ पर आपको लगेगा कि कोई विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है, पर यहाँ पर रियलिटी क्या है, यहाँ पर वास्तविकता क्या है कि कह रहा है कि सचमुच मुझे दंड दो कि भूलूं मैं तुम्हें भूल जाने की। वह चाहता नहीं कि मैं उसे भूल जाऊँ, पर यहाँ पर दंड क्या माँगता है कि मुझे ऐसा दंड दो कि मैं इस चीज़ को भूल जाऊँ कि मैं तुम्हें भूलना चाहता हूँ। परंतु वह क्या चाहता है कि सदैव याद रखे, पर वह कह रहा है इसी चीज़ को जब दो बार निगेटिव सेंटेंस आ जाए तो समझ लीजिए निगेटिव निगेटिव क्या हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है। तो दो बार नकारात्मकता शब्द का प्रयोग कर दिया गया तो वह सकारात्मक बन गया। तो सचमुच मुझे दंड दो, वह दंड चाहता है कि यह भूल जाए कि उसके मन में जो विचार आते हैं उसको भूलने के, अपने प्रिय को भूलने की, वह इन विचारों को भी भूल जाए। दक्षिण ध्रुवी अंधकार अमावस्या, शरीर पर चेहरे पर अंतर में पालू मैं, झेलू मैं उसी में नहालू मैं। अब कह रहा है कि जिस प्रकार से दक्षिणी ध्रुव पर अंधकार की अमावस्या का कहरा होता है, जिस पर शरीर पर चेहरे पर अंतर में, मतलब वह कहीं भी चाहे जहाँ पर उसके शरीर में हो, वह फिर अंदर उसके हृदय में हो, चाहे जहाँ पर भी हो, वो चाहता है कि उसी में उस अंधकार की अमावस्या में वो नहा ले, उसी चीज़ में वो मग्न हो जाना चाहता है, उसी चीज़ को आनंदित तरीके से उसको जीना चाहता है। इसलिए कि तुमसे ही परिवेष्टित आच्छादित रहने का रमणीय या उजेला अब सहा नहीं जाता, नहीं सहा जाता है। अब देखिए ऊपर उसने क्या कहा और यहाँ पर क्या कह रहा है कि परिवेष्टित आच्छादित, जिस प्रकार से उसके ऊपर उसका आच्छादन है, कहीं न कहीं उस चीज़ से ढका हुआ है। कह रहा है कि जो उसका उजाला है बहुत ही रमणीय है, बहुत ही शोभक है, बहुत ही आनंद का स्रोत है, परंतु अब कभी से ये सहा नहीं जाता और नहीं सहा जाता है। अब कहीं न कहीं वो ज़्यादा हो रहा है, क्योंकि जब उजाला ज़्यादा हो जाए तो आँखें भी चौंधियाने लगती हैं। तो वही चीज़ें बात हो रही है कि अति किसी चीज़ की कितनी घातक होती है, उसी चीज़ की बात कवि करता है कि अब यहाँ पर अब उजाले की अति हो रही है। ममता के बादल की मंडराती कोमलता भीतर पिराती है। जो ममता के बादल हैं, जो आपके ममता के बादल हैं, बादल हैं जो मंडरा रहे हैं और अंदर से कहीं ना कहीं भाव विभोर कर दे रहे हैं, जो हृदय से उसको कहीं ना कहीं कमज़ोर भी बना रहे हैं। तो कह रहा है कि कमज़ोर और अक्षम हो गई है यह आत्मा, या छटपटाती छाती को भवित व्यवता डराती है, बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती है।
अति किसी चीज़ की कमज़ोर कर देती है व्यक्ति को। तो वही बात हो रही है कि यहाँ पर अब जितनी भी उसके जो कोमलता की जो छाया थी, जो ममता के बादल थे, जो उसकी परिवेष्टित आच्छादित रहने का रमणीय जो उजाला था, उजाला उसकी कहीं ना कहीं आंखों को बंद कर रहा है। और वह जो छटपटाती जो उसके अंदर की जो भाव भंगिमाएं हैं वो उसको कहीं ना कहीं भावनात्मक रूप से कवि को कमज़ोर कर रहा है। तो उन्हीं चीज़ों से कवि मुक्ति पाना चाहता है। वो चाहता नहीं कि अब उसके ऊपर कहीं ना कहीं और छाया मंडलाता मंडराती रहे। वो जैसे कहते नहीं है कि जब इंसान को बहुत ही ज़्यादा सुख मिल जाता है तो अंदर से वह कमज़ोर होने लगता है, उसके अंदर जो कठिन परिश्रम करने की इच्छा होती, चाह होती, वो ख़त्म हो जाती है। तो यही चीज़ कवि यहाँ पर उस चीज़ से मुक्ति पाना चाहता है, वो सांसारिक जो भाव विभेद है उनसे मुक्ति पाना चाहता है। सचमुच मुझे दंड दो कि हो जाऊं पाताली अंधेरे को गुफाओं में, विवरों में, धुओं के बादलों में बिल्कुल मैं लापता। कह जा रहा है कि मुझे ऐसा दंड दो कि मैं पाताली अंधेरी गुफाओं, पाताली कहाँ है? पाताली मतलब पाताल से, जो पाताल के अंधेरी गुफाओं हैं। और विवर क्या होते हैं? विवर जो छिद्र होते हैं, जो वहाँ पर छेद बने होते हैं। तो कह रहा है कि धुएं के बादलों में बिल्कुल मैं लापता। अब देखिए जहाँ पर अंधेरा बहुत ज़्यादा उजाला पाकर वो अब अंधेरे की तरफ जाना चाहता है। देखिए अब, अब बहुत ज़्यादा अगर आप तीखा खा लें तो क्या होता है कि आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा मीठा चाहिए होता है। वही चीज़ हो रही है कि आप बहुत मीठा भी जब खा लें तो आपको थोड़ा सा चीज़ें नमकीन चाहिए होती। कहने का तात्पर्य है संतुलन, संतुलन ही सृष्टि का नियम है। संतुलन नहीं बना पाएंगे आप तो आप नहीं स्थिर रह पाएंगे जीवन में। तो वही चाहता है कि वो अब वो लापता होना चाहता है पाताली अंधेरी गुफाओं में, बिल्कुल मैं लापता, लापता कि वहाँ भी जो तुम्हारा ही सहारा है। यानी कि अब देखिए, अब उसी से जिससे वो बच कर जाना चाहता है, जिस ब-, अंधेरी गुफा में जाना चाहता है अंधेरे के लिए, पर फिर भी वहाँ क्या कहता है कि वहाँ भी तुम्हारा ही सहारा है। यानी कि वह कहीं न कहीं इन सभी चीज़ों से बंधा हुआ है, चाह कर भी वह मुक्ति नहीं पा जा रहा है। इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है या मेरा जो होता सा लगता है, होता सा संभव है, सभी वह तुम्हारे ही कारण के कार्यों का घेरा है, कार्यों का वैभव। अब यहाँ पर अपनी वह प्रिय को बताता है कि जो कुछ मेरा है वो तुम्हारा तो है ही, पर जो मेरा होने से लगता है, जो मेरा मतलब होने का संभवा संभावना जिसकी रहती है, वो अभी किसके कारण होती है? तुम्हारे कार्यों के कारण, तुम्हारे कार्यों के जो वैभव हैं, जो तुमने कार्य किए हैं, जो अथक परिश्रम किए हैं, उनके कारण मेरे वह हो रहे हैं। अब तक तो ज़िंदगी में जो कुछ था, जो कुछ है, सहर्ष स्वीकारा है, इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है। तो अंत में कवि कहता है कि अंत में मेरा जो कुछ भी है वह तुम्हारा तो है ही, और इसी कारण से कहीं ना कहीं ज़िंदगी में उसके जो कुछ भी था उसको हमेशा से ही सदैव से ही सहर्ष स्वीकार था, परंतु केवल वह इतना चाहता है कभी कि उसका संतुलन बना रहे, जो संतुलन है, जो अति जो उसके जीवन में हो रही है उजाले की, उजाले से वह बचना चाहता है। इसका अर्थ यह नहीं है कि वह अंधेरे में जाना चाहता है, बहुत ही उजाला ज़्यादा पाकर थोड़ा सा अंधेरे में जाना चाहता है, पर वह संतुलन के मार्ग पर रहना चाहता है। और जब संतुलन उसके जीवन में उसको अस्थायी भाव दे देंगे तो अस्थायी भाव को प्राप्त करने के बाद वह इस सभी संसार से एक विभक्ति की तरह से जो है चाहता है कि वह विभक्ति के मार्ग पे वो सदमार्ग की तरफ चल सके। और जो कवि का मूल उद्देश्य है, मूल उद्देश्य कवि का क्या है, मूल उद्देश्य कवि का यह है कि एक जो जीवन में कार्यों का जो सारा संबल है, सारा श्रेय वो किसको देता है, अपनी प्रिय को देता है। और कहता है कि भले ही मुझे सभी चीज़ें सहर्ष स्वीकार है, पर वहाँ पर जो सहर्ष स्वीकारने की जो क्षमता है, जो मुझे आज कुछ भी प्राप्त हुआ है, वह पहला कारण तो यह है जो तुम्हारे कार्य का वैभव, तुम्हारे कार्य का परिश्रम है। और दूसरा कारण ये है कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हारा है, इसीलिए कहीं न कहीं सहर्ष स्वीकारा है। और यह कविता हम सभी को यह भी बताती है कि अपने जीवन में जो कुछ भी हो, अच्छाई हो बुराई हो, कहते हैं कि जो कुछ भी होता है अच्छे के लिए होता है, इसलिए सदैव हमें जो कुछ भी होना चाहिए उसे सहर्ष स्वीकारना चाहिए। बहुत ही खुल खुल करके और बहुत ही खुशी के साथ सभी चीज़ को अपने तरफ अपना लेना चाहिए। तो हमारी कविता यहीं पर समाप्त होती है। और कोई भी कमेंट हो, कोई भी आपको इशू हो, आपको कोई भी रिलेटेड टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कोशिश करिएगा कमेंट करके बताएं कि क्या दिक्कत है, हम उसको अगले टॉपिक में अवश्य कवर करेंगे। तो आज का हमारा जो चैप्टर है वो यहीं पर होगा। कल हम आपको एक नए चैप्टर में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्तुभ्यम।